नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप लोग mutual fund में long term investing करते हो तो आप लोगों के लिए वो कौन से तीन best fund है जिनको आप लोग लेकर के कंसिडर कर सकते हो। आप लोगों के सामने ये सिल्वर का चार्ट खुला हुआ है। एक्चुअल में सिल्वर में आ, मैंने शॉर्ट किया था और थोड़ा सा मैं टारगेट का वेट कर रहा हूँ। ये रेड वाली लाइन जो है ये मेरा टारगेट है और यहाँ से ये घूम सकता है। एक स्विंग ट्रेडिंग का भी मैं वेट कर रहा हूँ, बट मेरा टारगेट आ चुका है जो स्मॉल टारगेट था। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन-कौन से वो तीन फंड हैं जिनको आप लोगों को मैं रिकमेंड करना चाहता हूं अगर आप long term investing के साथ देख रहे हो या फिर मीडियम टर्म investing के साथ। क्योंकि कई लोगों के क्वेश्चंस होते हैं ना कि हमें लॉन्ग टर्म जाना है तो कितना जाना चाहिए। तो देखिए, आप लोगों को मैं एक छोटा सा निफ्टी 50 का चार्ट दिखा देता हूं जो कि लॉन्ग टर्म में किस तरह से परफॉर्मेंस देता है। आठ सौ नब्बे रुपये था एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे, यानी कि अगर आप 2000 को देखते हो तो 2000 से लेकर के अभी तक 1285 से आपका 16,238, तो इस तरह के रिटर्न आप लोगों को देखने को मिलते हैं अगर आप लोग mutual fund में long term investing करते हो। तो एक तरीके से आप ये भी समझ सकते हो कि अगर आप लोग long term investing करना चाहते हो तो इंडेक्स फंड को भी चूज कर सकते हो। इंडेक्स क्या होते हैं, जैसे कि निफ्टी 50 आप लोग यहाँ पे देख रहे हो, उसी तरह से सेंसेक्स 30 होता है। सेंसेक्स 30 वाले प्लान, इसमें निफ्टी 50 के 50 स्टॉक लिस्टेड है तो उनमें इन्वेस्ट करा जाता है, सेंसेक्स 30 के 30 स्टॉक लिस्टेड है तो उनमें इन्वेस्टमेंट करा जाता है। लेकिन अगर आप लोग पैसिव इन्वेस्टिंग के साथ नहीं जाना चाहते हैं, एक्टिव इन्वेस्टिंग के साथ जाना चाहते हैं, तो तीन फंड आप लोग जरूर देखिएगा। इनमें से मेरा भी इन्वेस्टमेंट हुआ है जो कि मैं आप लोगों को बताऊंगा किसमें मैंने इन्वेस्ट करा हुआ है। तो सबसे पहला फंड जो मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं ये है एक्सिस का लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड। आप लोग इसके स्टार रेटिंग पे मत जाइएगा, मैंने ये 4 star rating, 5 star rating, 3 star rating देख करके आप लोगों के सामने ये फंड रिकमेंड नहीं किया है। मैंने ये फंड रिकमेंड किया है इसकी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस पे कि किस तरह से पास्ट ईयर्स में आप लोगों को परफॉर्मेंस देते हुए आया है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप लोग इसके benchmark को देखेंगे, अगर एक साल में देखते हैं तो बहुत आप लोगों को समझ में नहीं आएगा कि एक्चुअल में ये फंड कर क्या रहा है। ठीक है, benchmark से लड़ाई कर रहा है यहाँ पे अगर आप लोग एक साल में देखते हो, लेकिन एक साल में ओवरऑल काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं। जहाँ पे अगर आप लोग देख रहे हो कि अगर इस फंड में आपने, अ, 7 अगस्त 2020 को इन्वेस्ट करा होता तो पैंतालीस रुपये की एनएवी थी और अभी आपको देखने को मिल रहा है कि उनहत्तर रुपये की एनएवी है, यानी कि ऑलमोस्ट 54% तक का ग्रोथ आया है टिल डेट। अगर आप लोग आज तक में अपना रिटर्न कैलकुलेट करें तो डिसेंट रिटर्न है। एक साल में हमें काफ़ी अच्छा लग रहा है फंड, हमें देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन हमें लॉन्ग टर्म के पर्पज से देखना है। तो हमेशा आप लोग अगर लॉन्ग टर्म पर्पज का फंड देख रहे हो तो कंसिस्टेंट प्रॉफिट उसका देखो, कंसिस्टेंट ग्रोथ उसकी देखो कि किस तरह की उसकी ग्रोथ है। तो एक साल का भी आप लोग देख सकते हो, 3 साल का भी देख सकते हो। 3 साल में भी इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल करके दिया है, ऑलमोस्ट 15% तक का। 5 सालों में अगर हम देखते हैं तो 5 सालों में भी ऑलमोस्ट 15 टू 16% तक का। 7 इयर्स में अगर हम देखते हैं तो 7 इयर्स में ऑलमोस्ट 16.5% तक का इस फंड ने दिया है।
10 इयर्स में देखते हैं तो ऑलमोस्ट 18 प्लस हमें रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ओवरऑल अगर आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि लॉन्ग टर्म में इस फंड ने कंसिस्टेंट और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है और आगे भी ये बरकरार रखेगा। केवल और केवल चार्ट ही नहीं, अगर आप लोग इसके इन्वेस्टिंग को भी देखते हो तो मुझे इस फंड का जो इन्वेस्टमेंट स्टाइल लगता है वो काफ़ी बेहतर लगता है। मैं हमेशा ट्रैक करता रहता हूँ क्योंकि मेरा भी ऑलरेडी इसमें इन्वेस्टमेंट है। तो देखिए फाइनेंशियल तो ऑलरेडी क्योंकि ब्लू चिप में और हर लॉन्ग टर्म investing वाले फंड्स में आपको फाइनेंशियल सेक्टर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो फाइनेंशियल को आप लोग देख सकते हो कि फाइनेंशियल एवरग्रीन सेक्टर है, हमेशा ये इकोनॉमी को संभाल करके रखते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन है फाइनेंशियल में, सर्विसेज में भी काफ़ी अच्छा है, टेक्नोलॉजी सेक्टर को काफ़ी अच्छे तरीके से इसको एक्सपो ओवर एक्सपोज नहीं किया गया है, यानी कि बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी में नहीं डाला गया है। साथ ही दोस्तों अगर हम देखें हेल्थ केयर में, तो हेल्थ केयर में भी एक मैनेज्ड इन्वेस्टमेंट है, इसमें थोड़े बहुत आ, कम भी करे गए हैं, कुछ ऐड भी करे गए हैं। इसको मैं ट्रैक करता रहता हूं। अगर आप लोग इसके इन्वेस्टमेंट को देखते हो तो काफ़ी खुश हो सकते हो क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक लिस्ट किए गए हैं और उनमें लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखी जा सकती है। तो अगर आप लोग इस फंड को लॉन्ग टर्म के पर्पज से देखते हो तो आराम से 10% के ऊपर का रिटर्न निकल सकता है। अगर बुरी से बुरी कंडीशन भी हो तो ये फंड आपको 10% तक का रिटर्न निकाल करके दे सकता है। अगर देख लीजिए, अगर आपने दो हज़ार ग्यारह में इन्वेस्ट किया होता, कोविड क्राइसिस में भी आप लोगों को 15% तक का ये fund overall CAGR return के साथ निकाल करके देता है। तो ये बुरा फंड नहीं है, काफ़ी अच्छा फंड है। तो आप लोग Axis long term equity fund को एक लॉन्ग टर्म के लिए देख सकते हो। दूसरा फंड जो मैंने आप लोगों के लिए रखा है, इसको आप लोग इन दोनों में से कोई एक चूज कर सकते हो, दोनों में इन्वेस्टमेंट मत करना, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप लोगों को ये मीरे एसेट का इमर्जिंग ब्लू चिप फंड है। डायरेक्ट प्लान में जाएंगे तो आप लोगों को डायरेक्ट प्लान भी मिल जाएगा इसका। ब्लू चिप में रेगुलर में हमें देखने को क्या मिलेगा कि इसकी थोड़ी सी पुरानी हिस्ट्री भी हमें देखने को मिल जाएगी। तो आप लोग देखिए पिछले 10 सालों में इसने भी कंसिस्टेंट और काफ़ी अच्छा और अपने benchmark से भी बेहतर रिटर्न निकाल करके दिया है। और अगर आप लोग पिछले एक सालों के रिटर्न को देखते हो तो अप्रॉक्स इसने 67% तक का रिटर्न निकाल करके दिया है। पिछले तीन सालों में आप लोगों को इसने 22% तक का रिटर्न, पिछले पाँच सालों में अगर आप देखते हो तो 21% तक का रिटर्न, पिछले सात सालों में देखते हो तो अप्रॉक्स आप लोगों को 22% तक का, यानी कि केवल और केवल रिटर्न बेसिस पे आप मत देखिए। अगर आप लोग इक्विटी को देखते हो तो इक्विटी हर एसेट क्लास को, अगर आप लोग क्रिप्टो करेंसीज को छोड़ देते हो तो क्रिप्टो करेंसीज बहुत ज़्यादा रिस्की और काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल होते हैं। और अदर किसी भी एसेट क्लास से कंपेयर करोगे तो इक्विटी ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है, आप लोगों को काफ़ी अच्छा पैसा कमा करके इसने दिया है। इसका भी पोर्टफोलियो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे तरीके से पैसों को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। टेक्नोलॉजी सेक्टर को आप लोग देख सकते हैं, आप लोग हेल्थ केयर सेक्टर को भी देख सकते हैं। आप लोग अगर जानना चाहते हैं और डिटेल में तो यहाँ पे आप लोग चाहते हैं कि सर्विसेज का जो स्टॉक है वो ज़्यादा आप लोग इंक्लूड नहीं करना चाहते हैं। आप लोग अगर एनर्जी बेस्ड करना चाहते हैं, यानी कि आप लोगों का जो fund हो वो ज़्यादातर एनर्जी स्टॉक्स में, जैसे कि आप लोगों का आने वाले समय में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का ज़माना आने वाला है, ठीक है, तो वहाँ पे आप लोग एनर्जी सेक्टर्स की तरफ जा सकते हो, आप लोग केमिकल सेक्टर की तरफ जा सकते हो। तो उस तरह के पर्पज़ के लिए आप लोगों को मेरे का ये फंड, आ, आ, मेरे एसेट का इमर्जिंग ब्लू चिप फंड काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल करके दे सकता है। जैसा कि आप लोगों ने देखा इसको कि 10 सालों में इसने अप्रॉक्स आप लोगों को 23% तक का, यानी कि 20 प्लस रिटर्न निकाल करके दिया है। यानी कि अगर आप लोगों ने इसमें 8 अगस्त 2011 को इन्वेस्ट करा होता तो अप्रॉक्स आप लोगों को अभी तक में 23% तक का पिछले 10 सालों में रेगुलर प्लान में, ठीक है, डायरेक्ट प्लान आप लोगों का 2013 से अगर आप लोग देखते हो तो 2013 से लेकर के ऑलमोस्ट सेवन ईयर्स पे हम लोग देख लेते हैं तो भी आप लोगों को 20 प्लस रिटर्न देखने को यहाँ पे मिलता है। तीसरा फंड आप लोगों के सामने, ये जो लोग थोड़ा सा अपने पोर्टफोलियो को रिस्की बनाना चाहते हैं, थोड़ा सा और अपने रिटर्न को इन्हांस करना चाहते हैं तो रिस्क ले सकते हैं, तो उनको ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि इस समय काफ़ी कंपनीज लिस्ट हो रही हैं और स्मॉल कैप में हमारा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए और मिड कैप में भी, जिससे कि हमें उन कंपनीज को पीछे ना छूटे और उनका भी हमें ग्रोथ का फ़ायदा देखने को मिले। तो पिछले सात सालों का इसका डेटा है और पिछले सात सालों में इसने ट्वेंटी वन परसेंट तक का रिटर्न निकाल करके दिया है और ये एक डायरेक्ट प्लान है आप लोगों के सामने। और स्मॉल कैप में मैं इन्वेस्टमेंट इसलिए किया हूँ कि जैसा कि मैंने आपको कहा कि जो भी कंपनी पिछले एक सालों में लिस्ट हुई है उनका एक्सपोजर मुझे काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर वो लिस्ट होंगी और फंड मैनेजर्स उसको शामिल करते हैं फंड्स में तो आने वाले समय में अगर आप लोग फूड कंपनीज को देखते हो या फिर टेक कंपनीज को देखते हो, एनर्जी सेक्टर की कंपनीज को देखते हो, ऑनलाइन जो वेबसाइट्स पे काम कर रही हैं जैसे कि आईआरसीटीसी टाइप की कंपनीज हो गई, तो ये सब आने वाले समय में काफ़ी अच्छा ग्रोथ लेकर के आ सकती हैं। तो ये आप लोगों के पोर्टफोलियो को भी इन्हांस करेंगी। तो इसलिए मैंने स्मॉल कैप को भी शामिल किया, जिससे कि वो कंपनीज ना पीछे छूटे जिनमें आने वाले समय में ग्रोथ होने वाली है। बाकी इसका भी सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं तो सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन भी काफ़ी अच्छा है। कंस्ट्रक्शन में देखिए काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। तो अगर आप लोगों को लगता है कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर अभी उतना अच्छा नहीं चल रहा है तो आप लोग कंस्ट्रक्शन सेक्टर को अभी इसको मना कर सकते हो कि नहीं भैया, अगर इसका कंस्ट्रक्शन सेक्टर थोड़ा कम होगा तब जा करके मैं इन्वेस्ट करूंगा। स्मॉल कैप कंपनीज में अधिकतर कंस्ट्रक्शन है, इसलिए यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है। बाकी फाइनेंशियल्स भी यहाँ पे शामिल है, टेक कंपनीज भी काफ़ी अच्छी हैं स्मॉल कैप में, जिनमें आने वाले समय में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखी जा सकती है। एफएमसीजी भी काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनीज हैं। अगर आप लोग हेल्थ केयर में जाते हो तो हेल्थ केयर भी आप लोगों के सामने काफ़ी अच्छा है। खास करके मैं एफएमसीजी के लिए ही इन सेक्टर को और आप लोगों की टेक के लिए, ये दो सेक्टर को कवर करने के लिए जो स्मॉल कैप में काफ़ी ज़्यादा लिस्टेड हैं उनको कवर करने के लिए मैंने स्मॉल कैप में इन्वेस्ट कर रखा है। और फ्यूचर मुझे दिखता है कि हाँ, फ्यूचर में ये कंपनीज काफ़ी आगे जा सकती हैं, जिससे कि फंड से भी अच्छा रिटर्न मुझे देखने को मिल सके। तो आप लोग इस फंड में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। केवल और केवल मेरा पर्सनल ओपिनियन है और जो भी डेटा मुझे देखने को मिल रहा है उस पर मैंने आप लोगों को सारा कुछ दिखाया है। पिछले एक साल का अगर आप लोग देखते हो तो पिछले एक साल में इस फंड ने ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट तक का, eighty seven point eight two percent तक का रिटर्न निकाल करके दिया है। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है। जैसा कि स्मॉल कैप में काफ़ी ज़्यादा रिस्क होता है, उसी तरह के रिवॉर्ड भी आप लोगों के होते हैं, तो रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा मिलता है इसमें। पिछले तीन सालों में इसने 28% तक का रिटर्न निकाल करके दिया है और पिछले पाँच सालों में इसने 22.39 यानी कि 22.4% तक का रिटर्न इसने निकाल करके दिया है। तो ये कुछ फंड्स थे जो तीन best fund जो मुझे लगते हैं। आप लोगों को कौन से best fund लगते हैं या फिर आप लोग किसी फंड का रिव्यू चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखो, मैं आप लोगों को उसकी वीडियो बना करके जरूर दूंगा या फिर कमेंट बॉक्स में आप लोगों को रिप्लाई भी कर दूंगा। अगर आप लोग मुझसे जुड़ना चाहते हो तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर आप मेरे काम को सपोर्ट करना चाहते हो तो मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। बाकी दोस्तों मैंने एक और फंड रखा था यहाँ पे इन्वेस्को इंडिया का tax plan, but you know जो लोग टैक्स वगैरह सेव करना चाहते हैं वो यहाँ पे आ सकते हैं। बाकी इन तीन फंड में आप लोग अपने लिए एक बेस्ट चूज करके लॉन्ग टर्म में अगर आप लोग सात से दस साल या फिर पाँच साल तक के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो एक्सिस का लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड और मीरे एसेट आप लोग देख सकते हो, Mirae asset emerging blue chip fund और एक्सिस का स्मॉल कैप फंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बाकी मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि इनके डायरेक्ट प्लान में आप लोग इन्वेस्ट करिएगा, रेगुलर प्लान्स के साथ मत जाइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन या फिर सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।